नमस्कार दोस्तों, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। फाइनली NCERT ने अपने रिक्रूटमेंट को जो है रिलीज़ कर दिया है। डिटेल्स में आप सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जाकर, और वहां से ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हो। वेबसाइट क्या है? W W W dot N C E R T dot N I C dot in पर जाकर आप अप्लाई कर सकते हो। ये तो हुई पहली बात। दूसरी बात, यहाँ से आप पीडीएफ देख ही रहे हो, आपके स्क्रीन पे पीडीएफ दिख रहा है जो कि मैंने ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करा है। आप भी जाकर डाउनलोड कर सकते हो। वेबसाइट जो मैंने पहले बताया है वही है, W W W dot N C E R T dot N I C dot in पर जाकर आप अप्लाई कर सकते हो। वेबसाइट से पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। एक और बात, जो पोस्ट आई है ना 239 की, उसकी पूरी डिटेल्स आप यहाँ से देख सकते हो, किस किस पोस्ट के लिए क्या-क्या रिजर्वेशन रहेगा। इन्होंने पूरी जानकारी हर पोस्ट के लिए अलग से दे रखी है। यहाँ से आपको सारे पोस्ट की जानकारी मिल जाएगी और क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, डिजायरेबल के साथ साथ एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या चाहिए होगी, इन्होंने पूरी जानकारी दे दी है। मैं कुछ डेट्स की अनाउंसमेंट कर देता हूँ ताकि आप समय रहते ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। तो देखिए, चलिए एक एक करके सारी चीज़ों को हम लोग देख लेते हैं। मैं सारे क्वालिफिकेशन को पीछे रख देता हूँ। देखिए, जब आपकी जॉब लगेगी तो कहाँ-कहाँ जॉब लगेगी, यहाँ पे सारे रीजनल ऑफिस के एड्रेस भी आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहे होंगे, ताकि आप चीज़ों को कोई भी जो है अच्छे से समझ सकते हो। देखिए, अब इंपॉर्टेंट डेट्स की बारी है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा आपका 29 अप्रैल से, जो कि चलेगा 19 मई तक, यानी कि you have more than sufficient time. पहली बात। दूसरी बात, हैंड रिटन जो एग्ज़ाम होगा या इंटरव्यू होगा वो N C R T dot N I C dot in यानी कि वेबसाइट पर ये दे देंगे। अभी तक ना एग्जामिनेशन की डेट आई है, ना ही इंटरव्यू की डेट आई हुई है। रिजर्वेशन के लिए जो क्राइटेरिया निर्धारित है, इन्होंने यहाँ पे रख दिया है कि जो 22 अप्रैल 2023 है उसको आप जो है डेडलाइन समझें, यानी कि एज की गणना या फिर एज क्राइटेरिया को अगर आपको मेज़र करना है तो 22 अप्रैल को आपको लेना होगा, ताकि आप चीज़ों को समझ पाएँ। रिजर्वेशन जो भी है, ब्लाइंड या फिर लो विजन जिनका है, डेफ है या सुनने में जिनको दिक्कत है, उनके लिए इन्होंने बता दिया है कि 40% जो है डिसेबिलिटीज़ होनी चाहिए, अदरवाइज़ वो कंसीडर नहीं किए जाएंगे। एज के बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको मैं दे दूं। एस सी एस टी के लिए 5 साल की एज कट ऑफ रखी गई है, ओ बी सी के लिए 3 साल, और जो पी डब्ल्यू डी यानी कि फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं, चैलेंज्ड पीपल हैं, उनके लिए 10 साल, और ओ बी सी से आते हैं तो 13 साल, अगर physically handicapped S C S T group से आते हैं तो उनके लिए 15 साल, एक्स सर्विसमैन है तो 5 साल का जो है पोस्ट ए के लिए, 3 साल बी और सी पोस्ट के लिए। तो कुल मिलाकर बात है कि हर किसी के लिए रिजर्वेशन की पूरी जानकारी आपको यहाँ से मिल जाएगी। एग्जामिनेशन फ़ी की अगर बात की जाए, अगर आप लेवल 10 से 12 भर रहे हो तो एप्लीकेशन फ़ी होगी पंद्रह सौ रुपये। अगर आप सिक्स सेवन के लिए अप्लाई कर रहे हो तो होगी फ़ी बारह सौ रुपये। अगर आप दो और पाँच के लिए भर रहे हो तो फ़ी होगी एक हज़ार रुपये। और S C S T category के लिए फ़ी देने की ज़रूरत नहीं है, इसके लिए नो फ़ी यहाँ पे अप्लीकेबल है। ऑनलाइन पे के लिए आप जो है ई रिसीट को जनरेट कर सकते हो और याद रखिएगा उसकी स्क्रीनशॉट ज़रूर रख लें, आगे ये काम में आएगा। मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो पहले एग्ज़ाम लिया जाएगा, फिर इंटरव्यू लिया जाएगा। यहाँ पे स्किल टेस्ट आप यहाँ से देख सकते हो, रिटेन, स्किल टेस्ट, इंटरव्यू सबसे आपको गुजरना होगा, उसके बाद ही आपकी सिलेक्शन यहाँ पे की जाएगी। सारी जानकारियाँ यहाँ पे लिख दी गई है। वेबसाइट में फिर से एक बार दिखा देता हूँ, W W W dot N C E R T dot N I C dot in पर आप जाकर अप्लाई कर सकते हो। ये पूरी जानकारी है और बाय the way performa वगैरह भी इन्होंने दे रखा है। ये पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल का पता कहाँ मिलेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है और हो सकता है कमेंट बॉक्स में भी मैं पिन कर दूं ताकि आप खुद से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तीन सौ सैंतालीस या उनतीस जितने भी पोस्ट है उनके लिए वैकेंसी आई हुई है। कहाँ से? NCERT से। अलग अलग रीजनल ऑफिस में इसकी जॉब लगेगी। अगर आपका रीजनल ऑफिस पास में पड़ता है या दूर भी पड़ता है, क्योंकि NCERT की वैकेंसी है, सैलरी यहाँ पे चालीस हज़ार से लाख रुपए तक आपको मिल जाएगी। वो पोस्ट के अकॉर्डिंग जो है वेरी करेगी, अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग सैलरी रखी गई है। बाय the way कोई डाउट होता हो तो नीचे कमेंट करके पूछ लीजिएगा। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। Have a good day.